बाब सत्रह, कहानत का बयान, एक हज़ार नौ सौ उनासी। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीला हुजैल की दो औरतों के झगड़ने पर फैसला किया। हुआ यूं कि एक औरत ने दूसरी हामला औरत के पेट पर पत्थर मार दिया था, जिससे उसके पेट का बच्चा मर गया। तो उन्होंने अपना झगड़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फैसला किया कि इस बच्चे के बदले में एक गुलाम या लौंडी दी जाए। यह सुनकर बदले में देने वाली औरत के सरपरस्त ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इसके बदले कैसे अदा करूं जिसने खाया ना पिया और न वो बोला ना चीखा? इस पर तो कुछ नहीं होना चाहिए, बल्कि काबिल माफ़ी है। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यह तो काहिनों का भाई मालूम होता है। फ़ायदे। काहिन उस आदमी को कहते हैं जो आगे होने वाली बातें बताने का दावा करे। एक हदीस के मुताबिक फ़ैसला व तकदीर के फरिश्ते जब बातचीत करते हैं तो शैतान सुनघून लेकर उन काहिनों को बता देते हैं। वो अपनी तरफ से झूठ की आमजीश करके लोगों का ईमान, ज़मीर और पैसा लूटते हैं। इस्लाम ने उनकी तरदीद फरमाई है। चूँकि यह लोग बड़ी वज़नदार बात करते थे, इसलिए उस आदमी को काहिन का भाई कहा गया है।